लगभग 60 परसेंट तो एबसेंट हो रहे हैं यहाँ पे। आप रेशियो देखो कि 60 परसेंट तो एबसेंट हो रहे हैं यहाँ पे, मतलब किसी जगह किसी कॉम्पिटिशन में आप जा रहे हो वहाँ पे 100 में से 60 लोग तो एबसेंट हो जा रहे हैं, 100 में से 60 लोग एबसेंट हो जा रहे हैं, बाकी जो 40 बचे हैं उनमें से 20 तो अनफिट है, बाकी बचे 20, उनमें से आपको जगह लेनी है। हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? Welcome back to my YouTube channel. अभी थोड़े दिन पहले मैंने SSC CGL के बारे में बात करी थी, उसके timeline के बारे में बात करी, तो उस पर काफ़ी ज़्यादा बच्चों के कमेंट थे, जो भी बच्चे फोर्स की तैयारी कर रहे हैं कि SSC CPO particularly Delhi police का timeline क्या होगा, आपका जो सिलेक्शन timeline था वो क्या था, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इसके अलावा जो है आपको बोर्ड पे दिख रहा है, इसके अलावा मैं कुछ चीज़ें एक्सप्लेन करूंगा कि एक्चुअल में सीपीओ का success ratio क्या है, सीपीओ इजी एग्जाम है या बाकी SSC CGL से हार्ड एग्जाम है, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे कि कितने बच्चे इसका फॉर्म भरते हैं, एक्चुअल में कितने बच्चे इसका सिलेक्शन ले पाते हैं, सिलेक्शन रेशियो क्या है, आपको कितनी हार्ड से फेस करनी पड़ेगी एग्जाम की प्रिपरेशन के दौरान, वो इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। पूरा फैक्ट बेस्ड बात करूंगा, कुछ चीज़ें लिख रखी है मैंने, उसके हिसाब से बात करेंगे। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखो 2018 में मेरा खुद का सिलेक्शन हुआ है। मैं currently working in Delhi police SI, DPSI में मैं काम कर रहा हूँ अभी, और मैंने 2018 के थ्रू सिलेक्शन लिया था। मैंने मार्च 2018 में इसके फॉर्म फिलअप करे थे, नोटिफिकेशन इसका 2018 में आया था, और मार्च 2018 के जस्ट एक साल बाद प्लस एक साल बाद इसका एग्ज़ाम हुआ था। प्रीलिम्स का एग्ज़ाम इसका मार्च 2019 में हुआ था, और उसके बाद जुलाई में इसका फिजिकल हुआ था, जुलाई 2019 में इसका फिजिकल हुआ था। सितंबर 2019 में इसका टीयर टू हुआ था, जो टोटल इंग्लिश का पेपर होता है। आपको पता है टीयर वन में चार सब्जेक्ट आते हैं और टीयर टू में सिर्फ इंग्लिश आती है। 400 में से 250 नंबर सिर्फ इंग्लिश के होते हैं सीपीओ में। उसके बाद मार्च 2020 में इसका मेडिकल हुआ था, और मेडिकल यहाँ पे पोस्टपोन हो गया था ड्यू टू कोविड, और उसके बाद ये सितंबर के अराउंड मेडिकल बचे हुए बच्चों का मेडिकल सितंबर 2020 में हुआ था, और जिसका फाइनल रिजल्ट आया था अप्रैल 2021 में, और ज्वाइनिंग आई थी सितंबर 2021 में। ये timeline है, आप देख लो, मार्च 2018 से सितंबर 2021 तक आपको फाइनल ज्वाइनिंग का टाइम लगा है। ये इसमें दो मेजर हिकअप्स थे जिसकी वजह से इतना टाइम लगा। बाकी जो बाकी SSC के एग्जाम से सबसे फास्ट एग्जाम आपको देखोगे तो आप सीपीओ का सबसे फास्ट रिक्रूटमेंट प्रोसेस होता है। इसमें दो मेजर हिकअप्स ये थे, यहाँ पे एक साल हुआ वेस्ट, ये क्यों हुआ क्योंकि SSC में इससे पहले 2017 में कुछ स्कैम हो गए थे, स्कैम मतलब चीटिंग हो गई थी मेंस के एग्जाम में, जिसकी वजह से यहाँ पे वेंडर चेंज हुआ था, जो एग्जाम कंडक्टिंग अथॉरिटी है वो चेंज हुई थी, तो इसमें शायद यहाँ पे टाइम लगा। यूजुअली इतना टाइम नहीं लगता है, यहाँ पे चार पाँच महीने लगते हैं मैक्स टू मैक्स। जैसे नोटिफिकेशन आएगा मैक्स टू मैक्स चार पाँच महीने का टाइम आपको मिलेगा। मैं उन बच्चों के लिए बता रहा हूँ जो 2020 के सीपीओ में 2021 का जो भी नोटिफिकेशन आ रहा है उसकी प्रिपरेशन कर रहे होंगे, उसके बारे में बता रहा हूँ कि कितना आपको एक्सपेक्टेड टाइम लेके चलना पड़ेगा। यहाँ पे एक साल के बजाय पाँच छः पाँच से छः महीने लगेंगे, और इसके बाद आपको देखो मार्च में पेपर वन हुआ है, उसके बाद जुलाई में फिजिकल हो गया और सितंबर में पेपर टू हो गया है। तो ये पेपर फिजिकल और पेपर टू के बाद आपको ज़्यादा टाइम यहाँ पे नहीं मिलता है। तो जो आपके जो प्रिपरेशन है सीजीएल से यहाँ पे थोड़ा सा वेरिएशन इसलिए आ जाता है कि जैसे आप पेपर वन पास करोगे, आप एग्जैक्ट पेपर टू की तैयारी आप नहीं कर सकते, क्योंकि आपको फिजिकल की तैयारी भी करनी पड़ती है और उसमें फिजिकल एग्जर्शन भी आपका होता है, तो थोड़ी सी टायर्डनेस, थकान की वजह से आप ज़्यादा कुछ चीज़ें पढ़ नहीं पाते हो। तो इसी टाइम आपका फोकस रहता है फिजिकल पे। जैसे फिजिकल आपका कंप्लीट होता है उसके एक दो महीने बाद ही आपका मेंस का एग्जाम आता है। तो ये चीज़ यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है। और उसके बाद जैसे सितंबर में अगर पेपर टू हुआ है तो मेडिकल मार्च में पाँच छः महीने बाद मेडिकल यहाँ पे आपका हो जाएगा और चार पाँच महीने बाद आपकी ज्वाइनिंग आ जाती है। तो लगभग इतना टाइम लगा है। इस जो टोटल टाइम इसमें टेकन है उसमें से आप माइनस एक साल या डेढ़ साल आप माइनस कर दो, उतना यूजुअल टाइम SSC CPO में लगता है। अब यहाँ पे देख लो उन्नीस की बात करें, सितंबर में तो नोटिफिकेशन आया था, दिसंबर में आपका पेपर वन हो गया था, मतलब दो तीन महीने यहाँ पे आपको दिए गए हैं। और जैसे ही दिसंबर में हुआ, यहाँ पे ये टाइम ज़्यादा टाइम लिया है इन्होंने, नवंबर 2020 में इन्होंने पेपर कराया है फिजिकल का, काफ़ी ज़्यादा टाइम यहाँ पे इन्होंने लिया है, वो भी कोरोना की वजह से। आपको पता है 2020 में कोविड आ गया था और कोविड ये शायद मार्च के आसपास ही एग्जाम कराते हैं, लेकिन उसके बाद लॉकडाउन हुआ, लॉकडाउन के बाद पेपर काफ़ी ज़्यादा पोस्टपोन हुआ, लगभग यहाँ पे अप्रोक्सीमेट एक साल यहाँ पे फिर से ख़राब हो गए। इसकी कोई गारंटी नहीं है, एसएससी में हर कोई ना कोई हर साल कुछ ना कुछ होता रहता है, जिसकी वजह से एक साल कहीं ना कहीं वेस्ट कर ही देते हैं ये। उसके बाद नवंबर के बाद सीधा जुलाई में इन्होंने ये करवाया है पेपर टू और दिसंबर में इन्होंने मेडिकल करवाया है, जिसका जनवरी अभी थर्टी फर्स्ट जनवरी को इसका फाइनल रिजल्ट आया है, जिसका अभी ज्वाइनिंग वेटिंग लिस्ट में। ये रही timeline की बात। और जो डिफरेंस है यहाँ पे देखो, जो सीजीएल और सीपीओ का जो कंपटीशन का डिफरेंस है वो कौन सा हार्ड है आपको अभी इसमें पता चलेगा। चीज़ें कहाँ पे फिल्टर आउट होती है इसको पहले इसको मैं मिटाता हूँ, उसके बाद आपको बहुत सारी चीज़ें अच्छे से एक्सप्लेन करने की ट्राई करूँगा। अब देखो थोड़ा सा डेटा पे बात करते हैं कि एक्चुअल में इसका टफनेस कहाँ पर है। आपको लगता होगा कि सीपीओ और Delhi Police SI बहुत ज़्यादा बड़ी तोप है, इसको थोड़ा सा मैं आपको ईजी करके दिखाता हूँ। सात लाख अप्रोक्सीमेट डेटा है पूरा, कुछ कुछ फिक्स डेटा है, कुछ अप्रोक्सीमेट डेटा है, ऐसा वाला ही है। लगभग सात लाख लोग इसका फॉर्म भरे थे। फॉर्म भरने के बाद जो एक्चुअल में बच्चे बैठे हैं वो है 2.38 लाख, मतलब सात लाख फॉर्म भर के सिर्फ जो एग्जाम देने गए वो 2.38 लाख बच्चे ही एग्जाम देने पहुंचे, जिसमें से मेल और फीमेल दोनों को मिला के 20,000 बच्चों को क्वालिफाई करा था एसएससी ने। सिर्फ 20,000 बच्चों को क्वालिफाई किया था। 2018 में ये नंबर 20 था, यूजुअली ये नंबर 50,000 के आसपास होता है। 2018 में पता नहीं कुछ इन्होंने अप्रोक्सीमेशन कैसा लगाया, क्या इन्होंने चाहा कि लगभग 20,000 बच्चे यहाँ पे क्वालिफाई करें। अब यहाँ पे इंटरेस्टिंग बात यह आ जाती है, जो सबसे इंटरेस्टिंग फैक्ट प्रीलिम्स के बाद फिजिकल के बाद स्टार्ट होता है। देखो ये बीस हज़ार जो बच्चे हैं जो क्वालिफाई करें, इनमें मैक्सिमम बच्चे होते हैं सीजीएल की प्रिपरेशन करने वाले, जो सीपीओ उनका टारगेट ही नहीं होता है। और ये फैक्ट है, मैं आपको बता देता हूँ ऑन रिकॉर्ड, जो मैक्सिमम बच्चे होते हैं वो सीजीएल वाले होते हैं या किसी और एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे होते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल सीएचएसएल, वो सीपीओ का एग्जाम इसलिए दे देते हैं कि वो जस्ट टू चेक कि उनकी प्रिपरेशन लेवल क्या हो रही है। और वही बच्चे होते हैं बीस हज़ार यहाँ पे क्वालिफाई जो हुए हैं, वही बच्चे होते हैं जो यहाँ पे फिजिकल देने नहीं जाते, जो एक्चुअल में फिजिकल देने नहीं जाते। अब देखो फिजिकल में बीस हज़ार बच्चे यहाँ पे जाते हैं, जिसमें से बारह हज़ार अप्रोक्सीमेट बारह हज़ार बच्चे तो सिर्फ एबसेंट है। एबसेंट है क्यों है? उन सीजीएल की तैयारी करनी थी उनको, वो एबसेंट है। उनके साथ या तो कुछ मेडिकली अनफिट है वो, उनको पता है खुद को they are medically unfit, whether like they are facing eye problem या कलर ब्लाइंड है या कुछ और दिक्कत है, उनसे भागा नहीं जाता, मोटापा है, ओबीज है, वो कुछ भी हो सकता है एक्स वाई जी, जिसकी वजह से वो देने नहीं जाते। तो बारह हज़ार, जैसे बीस हज़ार में से बारह हज़ार, तो अप्रोक्सीमेट पचास हज़ार में से पच्चीस एक हज़ार बच्चे या बीस हज़ार के आसपास बच्चे एबसेंट होते हैं। उसमें से जो बाकी आठ हज़ार बच्चे, उसमें से चार हज़ार चार सौ साठ क्वालिफाई हुए थे, तीन हज़ार नौ सौ इक्यासी डिस्क्वालीफाई हो गए। अब देखो कंपटीशन कहाँ बच जाता है, चार हज़ार चार सौ बच्चे ही एक्चुअल प्रीलिम्स क्वालिफाई कर पाए। फिजिकल को मैं मेंटल एग्जर्शन नहीं बोलूँगा यहाँ पे, यहाँ पे इंटेलिजेंस की बात हो रही है। फिजिकल ऑलमोस्ट हर बच्चा कर लेता है जिसमें डेडिकेशन है, दो तीन महीने में हर बच्चा फिजिकल एसएससी का कर सकता है। सोलह सौ आपकी रनिंग है साढ़े छः मिनट में, मेल की बता रहा हूँ, सौ मीटर है, उसके बाद अलग से शॉर्ट पुट है, हाई जंप है, लॉन्ग जंप है, मतलब लगभग हो जाता है सबसे अगर आपने बहुत अच्छे से फिजिकली मेहनत कर ली तो। उसके बाद देखो पेपर टू इतने बच्चे देते हैं, चार हज़ार साढ़े चार हज़ार अप्रोक्सीमेट पेपर टू देते हैं, उसमें से पच्चीस सौ क्वालिफाई करते हैं पेपर टू और मेडिकल, उनको मेडिकल के लिए बुलाया जाता है लगभग, और उसे पच्चीस सौ मेडिकली फिट होते हैं। अब यहाँ पे फिर से कॉम्पिटिशन छट गया, पच्चीस सौ बच्चे मेडिकली क्वालिफाइड है यहाँ पे, सिर्फ पच्चीस सौ बच्चे मेडिकली क्वालिफाइड है इन बीस हज़ार में से। और बीस हज़ार में बहुत टॉप की कट ऑफ नहीं गई है, आप देखोगे उठा के बहुत टॉप की कट ऑफ यहाँ पे नहीं गई थी। एवरेज बच्चा, जो एवरेज पढ़ाई करने वाला बच्चा है, उनकी कट ऑफ गई है बीस हज़ार में, और उसमें से बारह हज़ार एबसेंट हो चुके हैं, और एबसेंट में से चार हज़ार बच्चे फिजिकली क्वालिफाइड हुए हैं। आप बीस हज़ार में आ जाते हो एवरेज पढ़ाई के साथ, और उसके बाद आप फिजिकली फिट हो, तो देख लो आप चार हज़ार में सीधे सीधे आ गए, बिना एफर्ट के चार हज़ार में आ गए। बीस हज़ार से सीधे चार हज़ार में कोई एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं पुट करना पड़ा है, मेंटली आपको कोई एक्स्ट्रा एग्जाम क्वालिफाई नहीं करना पड़ा, सिर्फ आपको भागदौड़ करनी थी। उन चार हज़ार में से पेपर टू लिखते आप तो लगभग अड़तीस सौ बच्चे यहाँ पे क्वालिफाई हुए थे पेपर टू में, मतलब लास्ट के पाँच सौ सात सौ में आपको नहीं आना है, फिर भी आप पेपर टू क्वालिफाई यहाँ पे कर गए थे।
लगभग अप्रोक्सीमेट आप एवरेज हो, मोर देन एवरेज तो बहुत अच्छी बात है, आप एवरेज हो पढ़ाई में तो आप डेफिनेटली बीस हज़ार में आ जाओगे। फिर भी आप एवरेज हो तो इन अड़तीस सौ में भी डेफिनेटली आ जाओगे। मतलब इतनी ज़्यादा हार्ड यहाँ पे पेपर टू भी नहीं आता, इंग्लिश आती है, अगर आपकी इंग्लिश मोर देन बेसिक है तो आप आराम से इन अड़तीस सौ में आ जाओगे। फिजिकली फिट हो आप, मेडिकली फिट हो, condition being you are medically fit, देखो आप अड़तीस सौ में से आराम से इन पच्चीस सौ में आ जाओगे। आप मेडिकली फिट हो, मेडिकल में आए आपकी चेक होती है, नौकनी, फ्लैट फुट, कान, आँख, नाक जो भी आपके सब चेक होंगे, आप मेडिकली फिट हो। अगर आप, आपको पता है आप फिजिकली और मेडिकली फिट हो और एवरेज बच्चे हो, बहुत ज़्यादा टॉप बच्चे भी नहीं हो, सिर्फ एवरेज आप पढ़ने में हो, तो आप आराम से सीपीओ क्वालिफाई कर सकते हो। इन पच्चीस सौ बच्चों के बाद पंद्रह सौ तो वैकेंसी थी, मतलब हर बच्चा जो मेडिकल क्वालिफाई कर चुका है, पच्चीस सौ में से पंद्रह सौ में आने के लिए आपको सिर्फ हज़ार बच्चों के ऊपर जाना है। पंद्रह सौ वैकेंसी थी, अब आप देखोगे यार पंद्रह सौ वैकेंसी है, सात लाख लोग इसका फॉर्म भर रहे हैं, लेकिन आप इसको अगर ब्रेकअप करके देखोगे, थोड़ा सा दिमाग लगाओगे कि एक्चुअल में कंपटीशन कैसे छट रहा है, ये देखो आप फिजिकली आप फिट हो, मेडिकली फिट हो, तो आप तो ऐसे ही पास हो रहे हो, मतलब काफ़ी सारी चीज़ों में। तो मेडिकली फिजिकली फिट हो तो बारह हज़ार, बीस हज़ार में से बारह हज़ार बच्चे लगभग सिक्सटी परसेंट तो एबसेंट हो रहे हैं यहाँ पे। आप रेशियो देखो कि सिक्सटी परसेंट तो एबसेंट हो रहे हैं यहाँ पे, मतलब किसी जगह किसी कॉम्पिटिशन में आप जा रहे हो वहाँ पे सौ में से साठ लोग तो एबसेंट हो जा रहे हैं, सौ में से साठ लोग एबसेंट हो जा रहे हैं, बाकी जो चालीस बचे हैं उनमें से बीस तो अनफिट है, बाकी बचे बीस, उनमें से आपको जगह लेनी है, बाकी बचे बीस में से पाँच या सात का सिलेक्शन होना है। तो देख लो आप, ये है सीपीओ का एनालिसिस। अब देखो सीजीएल और सीपीओ की अगर टफनेस की बात करूं तो CGL is very tough than CPO, because CPO में फिजिकल मेडिकल का क्राइटेरिया आ जाए तो काफ़ी अच्छे बच्चे पढ़ने वाले जो होते हैं मैक्सिमम के आई प्रॉब्लम होती है, चश्मे चढ़ जाते हैं, इसकी वजह से सीपीओ का एग्जाम नहीं दे पाते। कई दे लेते हैं तो वो शायद बेल्ट की नौकरी नहीं करना चाहते, पुलिस की जॉब उनके पसंद नहीं है, या फिर बीएसएफ और एसएसबी उन सब में जाना नहीं चाहते, इसलिए यहाँ पे बैठते नहीं है। तो जो एक्चुअल में क्रीम बच्चा होता है, जो बहुत अच्छा होता है पढ़ने में, वो जनरली कहीं ना कहीं या तो फिजिकली अनफिट होगा या मेडिकली अनफिट होता है, इसकी वजह से वो इस एग्जाम में बैठता नहीं है। तो इन कंपैरिजन सीजीएल और सीपीओ में अगर आपको मैं बताऊं, ओवरव्यू दूं, किसी को लगता है कि वो पढ़ने में थोड़ा सा एवरेज है, क्या वो सीजीएल टारगेट करे या सीपीओ टारगेट करे, अगर, अगर आप मेडिकली फिट हो, फिजिकली फिट हो, तो I would recommend कि आप पहले सीपीओ टारगेट करो। ये जॉब निकालोगे छियालीस सौ क्या बयालीस सौ ग्रेड पे की जॉब है, टू स्टार लगभग इसमें ऐसा ही sub inspector आपको जॉब मिलती है। बाकी जो पैरामिलिट्री की मिलती है इसमें एक सिर्फ Delhi Police है जो स्टेट की पुलिस की आपको इसमें जॉब मिलती है। इतना है, देखो सात लाख में से सीधे पंद्रह सौ में आना है, कितना ईजी है, एनालिसिस करके बताया मैंने। जिन लोगों को लगता है कि सीपीओ बहुत टफ है, इस वीडियो को देखने के बाद आपको लगेगा कि सच में सीपीओ बहुत आसान है। इतना ही इस वीडियो में, इसको देखने के बाद थोड़ी सी आपको पॉजिटिविटी आई होगी कि कैसे आप सीपीओ आसानी से क्वालिफाई कर। In this video guys, thank you, thanks for watching.